आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 1st year के फ़र्स्ट सेमेस्टर के economics यानी कि अर्थशास्त्र के most important question and answer के बारे में। जिन भी छात्रों की परीक्षा अर्थशास्त्र की है वो वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि उनको एग्जाम में उनको हेल्प मिल जाए, ठीक है। और इस वीडियो में हमने वो सारे क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं जो कि आपके एग्जाम जो कल परसों होने वाला उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। मैं आपको फिर से भरोसा दिला रहा हूँ, गारंटी भी ला रहा हूँ, यदि आप ये वीडियो लास्ट तक देख लेते, जो जो मैं क्वेश्चन बताऊंगा उनको तैयार कर लेते, तो आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता। क्योंकि इस वीडियो में मैंने क्वेश्चन तो साथ साथ में आपको बताऊंगा, उसके उत्तर भी आप लोगों के लिए मैंने तैयार किया है, ठीक है। तो ध्यान से बने रहेंगे, वीडियो को अंत तक जरूर देखें, ठीक है। पहला प्रश्न है कि सूक्ष्म अर्थव्यवस्था यानी कि माइक्रो economics क्या है, या फिर सूक्ष्म अर्थव्यवस्था की परिभाषा बताइए। देखिए यही आपके, ठीक है, सब्जेक्ट का नाम है अर्थशास्त्र और यही प्रश्न है, तो सिंपल सा बात है कि महत्वपूर्ण तो है ही, ठीक है। तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे कि सूक्ष्म अर्थशास्त्र में हम अर्थशास्त्र का समग्र अध्ययन न करके अर्थव्यवस्था के विशिष्ट आर्थिक इकाइयों अथवा व्यक्तिगत इकाइयों का अध्ययन करते हैं। मतलब कि माइक्रो economics का मतलब ये हो गया कि हम पूरे जो अर्थशास्त्र होता है, एक तरीके से मान लीजिए कि पूरा बड़ा, मतलब कि अर्थशास्त्र मतलब कि एग्जाम्पल के रूप में मान लीजिए कि हम भारत, पूरा का पूरा भारत, ठीक है, पूरा का पूरा भारत है, देश, भारत देश, ठीक है, लेकिन उसमें से हम कुछ गिने चुने जो प्रदेश हैं भारत में, ठीक है, उन्हीं के बारे में हम जानकारी लेंगे। एग्जाम्पल के रूप में हम आपको बता रहे हैं। तो भैया भारत देश में बहुत सारे राज्य हैं, ठीक है, लेकिन हम उसमें से जो पॉपुलर देश हैं जैसे कि उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, ठीक है, और दिल्ली, महाराष्ट्र, ठीक है, ये कुछ पॉपुलर जो हमारे हरियाणा, ये देश हैं, वो सॉरी ये प्रदेश हैं, इन्हीं के बारे में हम चर्चा करेंगे, ठीक है। हाँ तो बहुत सारे प्रदेश। उसी तरह ये क्वेश्चन भी कह रहा कि अर्थशास्त्र तो बहुत बड़ा है, लेकिन इसमें से हम कुछ ही मेन पॉइंट जो, ठीक है, सभी अर्थशास्त्र को नहीं, मतलब कि समग्र समग्र जो अर्थशास्त्र है उसका अध्ययन नहीं करेंगे, बस कुछ मेन मेन पॉइंट जो अर्थव्यवस्था के विशिष्ट इकाई है, कुछ जो व्यक्तिगत इकाई है उनके बारे में जानेंगे, ठीक है। इसके अंतर्गत एक उद्योग, एक वस्तु, एक फर्म, उपभोक्ता का अध्ययन किया जाता है। मतलब कि कोई एक बड़ी फैक्ट्री हो गई, कोई एक बड़ी कंपनी हो गई, ठीक है, कोई पार्टिकुलर एक बड़ी सी वस्तु हो गई, सामान हो गई, उस चीज़ का हम अध्ययन किया जाता है किसमें, सूक्ष्म अर्थव्यवस्था में, ठीक है। एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है प्रोफेसर चिम्बरलिन, ठीक है। इनके अनुसार सूक्ष्म शास्त्र की परिभाषा इस प्रकार दी है, सूक्ष्म अर्थशास्त्र की परिभाषा इस प्रकार दी है। इन्होंने कहा कि सूक्ष्म अर्थशास्त्र पूर्णतः व्यक्तिगत व्याख्या पर आधारित है, यानी कि पर्सनल, एक इंडिविजुअल इंसान उसकी व्याख्या कर सकता है, मतलब कि एक इंसान, मतलब एक फर्म हो गई, एक उद्योग हो गया, कंपनी हो गई, ठीक है, तो व्यक्तिगत व्याख्या पर आधारित है। इसका संबंध अंत, ठीक है, अंतः व्यक्तित्व संबंधों से होता है, ठीक है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे सूक्ष्म अर्थव्यवस्था के बारे में सिंपल सा परिचय। ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और कई बार आ चुका, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि आर्थिक प्रणाली, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। तो आर्थिक प्रणाली यानी कि आर्थिक सिस्टम, इकोनॉमिक सिस्टम, ठीक है, किसी अर्थव्यवस्था की विभिन्न संस्था, नियमों और प्रतिमानों के समूह को आर्थिक प्रणाली कहते हैं, ठीक है। किसी अर्थव्यवस्था की जो विभिन्न संस्थाएँ होती हैं उसके समूह को हम आर्थिक प्रणाली कहते हैं, जिनके द्वारा अर्थव्यवस्था का संचालन किया जाता है। अर्थव्यवस्था का मतलब यह हो गया कि जो हमारी चीज़ हम लोग खाते पीते हैं, जो फाइनेंशियली जो चीज़ें होती हैं, ठीक है, वो वाली। तो अर्थव्यवस्था जैसे कि इस समय मैं आपको बता दूँ, अभी आपने देखा था कि अपने देश में, ठीक है, जो कानून लागू हो गया था कि अगर कोई मान लीजिए कि कोई ट्रक ड्राइवर से फिर किसी भी ड्राइवर से कोई किसी का भी एक्सीडेंट हो जाता और वो डेथ हो जाता तो उसको शायद आठ लाख और साथ साथ में दस साल की सज़ा या फिर पता नहीं, मुझे ध्यान नहीं समय, लेकिन आठ साल, ठीक है, मतलब आठ लाख रुपए उसको देना पड़ेगा और साथ साथ उसमें दस साल की ऐसे कुछ सज़ा थी, ठीक है। और जब ये जब कानून लागू हुआ तब से बहुत सारे ड्राइवरों ने क्या किया, हड़ताल कर दिया था, ठीक है। तो हड़ताल जब कर दिया था तो आप सभी को मालूम है कि अर्थव्यवस्था हमारी डाउन होती जा रही थी देश की। देश की जो अर्थव्यवस्था है वो पूरी तरह एकदम डाउन हो गई थी। अब कैसे डाउन हो गई थी? क्योंकि भैया बाहर पे जो सामान एक राज्य से दूसरे राज्य, एक शहर से दूसरे शहर, एक स्थान से दूसरे स्थान जा ही नहीं पा रहा था, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में हम समझ लेते हैं, जैसे कि हमारे यहाँ पर दूध की डेयरी है, तो दूध की डेयरी में क्या होता है, बहुत सारे जो ग्रामीण के शहर के लोग जो होते हैं वो दूध ग्रामीण वाले, ठीक है, जो एक डेयरी होती है वहाँ पर देने जाते हैं दूध भैंस का, गाय का, ठीक है। तो मैं देख रहा था कि उन जो मतलब कि डेयरी लोग बंद कर दिए थे, मतलब कि कह रहे थे कि भैया जब जब ड्राइवर लोग हड़ताल पे हैं तो दूध ले जाए कौन जाएगा फैक्ट्री में, ठीक है, प्लांट में, ठीक है। तो उससे क्या होगा, तुरंत महँगाई बढ़ जाएगी, वो चाहे सिर्फ दूध ना हो, सभी चीज़ों में महँगाई तुरंत बढ़ जाएगी। तो इस प्रकार अर्थव्यवस्था जो होती है वो डाउन हो जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार सिंपल सी परिभाषा इसके बारे में लिखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है मांग को प्रभावित करने वाले तत्व कौन-कौन से हैं, ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। मांग को यानी कि मांग का मतलब आप लोग समझ रहे हैं डिमांड। जैसे कि मान लीजिए कि एग्जाम्पल के रूप में हम समझते हैं, आप लोग को बता रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए कि कोई एक दुकान है, ठीक है, किराना स्टोर की दुकान है, तो किराना स्टोर पे आप लोगों को सब चीज़ मिल जाएगा, दाल मिल जाएगी, चावल मिल जाएगा, सब्जी मसाला मिल जाएगा, तेल मिल जाएगा, नमकीन, बिस्किट, साबुन, शैम्पू, तब कुल मिला के किराना स्टोर पे आपको सब चीज़ें अवेलेबल होती है, खाद्यान्न वाली जो घर की एक बेसिक ज़रूरत होती है, ठीक है। उसके बाद मान लीजिए कि एक सीज़न आ गया, सीज़न का मतलब एग्जाम्पल के रूप में हम समझते हैं, जैसे कि कभी-कभी नवरात्रि आती है, आप लोग एग्जाम्पल ले लीजिए, तो नवरात्रि में क्या होता है कि बहुत सारे जब जो जैसे कि मूंगफली के दाने होते हैं, साबूदाना होता है और प्लस नारियल होते हैं, ये सब की जो ज़्यादा डिमांड होती है, ठीक है। तो आप लोग को मालूम है कि जब मान लीजिए कई सारे एरिया होते हैं कहाँ से सप्लाई नहीं हो पाती, तो एक दुकान पर मान लीजिए कि दस पंद्रह, मान लीजिए एग्जाम्पल के रूप में कि दस पंद्रह नारियल रखें, ठीक है, ओके, उसके बाद वो बहुत जल्दी बिक गए, ठीक है। तो बिक जाने से क्या होगा, लोग क्या करेंगे, मांगेंगे भैया, डिमांड करेंगे भैया हमें तो चाहिए, हमें तो चाहिए, ऐसे बिना इसके पूजा कैसे होगी, ऐसे होगी। तो वो क्या होगा कि डिमांड बढ़ने लगी, ठीक है। तो डिमांड बढ़ने लगी तो क्या होगा, वो दुकानदार, वो जो किराना स्टोर का दुकान, वो भाई और भी मंगाएगा बाहर से कि भैया लाओ लाओ, और वो भी लाया, मतलब बीस बीस और मंगाया, फिर वो ख़त्म हो गए, ठीक है। तो फिर वो सोचा कि भैया, फिर लोग आने लगे कि भैया हमें तो चाहिए, हमें तो चाहिए, तो फिर से वो मंगाया, ठीक है। उसके बाद फिर आया, फिर ख़त्म हो गया। तो क्या इस तरह डिमांड बढ़ने लगती है, ठीक है। तो उसको कहते हैं मांग, ठीक है। या फिर इसकी परिभाषा हमने एक सिंपल सी दी, बाकी आप अन्य भी चीज़ों में इसकी अपने अनुसार इसका परिभाषा जो एकदम एग्जाम्पल है, उदाहरण है, आप अलग-अलग चीज़ों में ले सकते हैं, ठीक है। जैसे कि सर्दी का मौसम है तो इस समय बहुत सारे टोपी है, जैकेट है, शूज हैं, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जिनकी डिमांड बढ़ जाती है, ठीक है। भाई समय पे नहीं है, मान लीजिए ख़त्म हो गया तो डिमांड बढ़ गई, भैया हमें तो लाइए दीजिए, ठीक है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे। हालांकि इससे बहुत सारे कारक हैं, बिल्कुल आपको उदाहरण के साथ समझा रहे हैं ताकि आप लोग अच्छे से लिख सकें और तैयार कर सकें। मांग को प्रभावित करने वाले एलिमेंट्स है जनसंख्या का आकार भी हो सकता, आय का वितरण भी होता, वस्तु की अपनी कीमत भी हो सकती है, ठीक है। कभी-कभी कोई वस्तु महंगी भी होने लगती है, ठीक है। डिमांड जब बढ़ जाती है तो भैया वो चीज़ क्या हो जाती है, महंगी भी हो जाती है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे, ठीक है, ठीक है। मान लीजिए कम स्टॉक है आपके पास और इंसान ज़्यादा है तो आप लोग क्या करेंगे, उसको महंगे में बेचने लगेंगे, भैया महंगे बेचिए, अब कहीं है नहीं, हमारे ही पास है, तो उसकी वस्तु की कीमत भी बढ़ा देते हैं। ये कुछ एलिमेंट्स है। उपभोक्ता की आय, ये जो इनकम होती है, कीमत परिवर्तन की संभावनाएं हो जाती हैं। भैया जब जो जो चीज़ डिमांड में ज़्यादा रहती है उसमें कीमत जो रुपये और प्राइस होती है उससे ज़्यादा में बिकने लगता है, ठीक है। जब कोविड का समय आया था आपने देखा था, ठीक है, क्या क्या नहीं, कितने महंगे महंगे चीज़ बने, जो मास्क थे वही आप लोग पचास पचास सौ सौ रुपये में बिके थे, जो कि जिनकी कीमत दस ही बीस रुपये है, ठीक है, या फिर दस ही पाँच रुपये वो पचास पचास साठ साठ में बिके थे, ठीक है। इससे बड़ा उदाहरण मैं आपको क्या दूँ, ठीक है। कोविड के समय में हर चीज़ तो महंगी हो गई थी, आप सभी को मालूम है, ठीक है, क्योंकि भैया इंसान खाना तो बंद नहीं करेगा, लेकिन जो उगाने वाली चीज़ें, जो आने वाली चीज़ें, जाने वाली, यहाँ से वहाँ मंगाने, वो तो बंद थी, ठीक है। तो ये बहुत ही आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। बचत करने की प्रवृत्ति, ठीक है, ये कुछ व्यापार की चक्र की अवस्था, ये कुछ प्रमुख एलिमेंट्स तत्व हैं मांग के, जो कि आपको ध्यान रखना, पॉपुलर क्वेश्चन है, ओके। अब हम आपको कुछ क्वेश्चन और बता दे रहे हैं, ठीक है। सीमांत उपयोगिता, ठीक है, हॉस्ट के नियम की व्याख्या कीजिए। सीमांत से उपयोगिता फिर जुड़ा एक क्वेश्चन आपकी परीक्षा में हंड्रेड परसेंट फंसेगा फंसेगा, ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। इसका उत्तर लिखेंगे कि सर्वप्रथम गोसेन नामक एक अर्थशास्त्री ने घटती उपयोगिता के विचार का प्रयोग किया था, जिस, जिसे बाद में मार्शल ने एक सिद्धांत के रूप में प्रस्तुत किया। मार्शल एक प्रमुख विद्वान है, ठीक है, इसलिए इस नियम को गोसेन का पहला नियम भी कहा जाता है। मानव की आवश्यकताओं की एक विशेषता है, उनकी तीव्रता सीमित होती है। हम जैसे जैसे किसी वस्तु का लगातार अधिक उपयोग करते हैं, वैसे वैसे उस, ठीक है, वैसे वैसे उसकी बाद की इकाइयों के लिए हमारी तीव्रता घटती जाती है। तृप्त इच्छाओं के इस सामान्यीकरण, ठीक है, सामान्यीकरण को घटती सीमांत उपयोगिता नियम कहते हैं। इसे सीमांत उपयोगिता का ह्रास नियम भी कहा जाता है, ठीक है। मान लीजिए कि कोई चीज़ हम लोग क्या करते हैं, चीज़ का हम मान लीजिए नई नई वस्तु है कोई चीज़ हम लगातार उसका उपयोग करते हैं। यहाँ पर क्या बताया गया, जैसे कि किसी वस्तु का लगातार उपयोग करते हैं वैसे वैसे उसकी बाद की इकाइयाँ के लिए हमारी तीव्रता घटती जाती है, ठीक है। मान लीजिए कोई चीज़ हम बार बार अधिक उपयोग कर रहे हैं, अपने यूज में ला रहे हैं, ठीक है, तो कुछ दिन के बाद आप लेटेस्ट चीज़ आएगी तो जो पिछली वाली चीज़ें उसको आप लोग भूल जाएंगे, फिर लेटेस्ट आएगा तो उसकी पिछले वाली भी मतलब भूल जाएंगे। तो इसी तरह उसकी बाद की जो इकाइयाँ होती हैं, ठीक है, उसके लिए हमारी तीव्रता घटती जाती है, ठीक है। और तृप्त इच्छाओं की इस सम, मतलब की जो इच्छा होती है भाई, इच्छा के अनुसार आप लोग किसी चीज़ को उपयोग करेंगे, खरीदेंगे, लाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार बेसिक से आप परिचय लिखेंगे सीमांत उपयोगिता के बारे में, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, लेकिन आप अपने अनुसार भी इसकी परिभाषा तैयार कर सकते हैं, लेकिन है कुल मिला के महत्वपूर्ण प्रश्न बस, ठीक है। और बहुत ही डीपली में दिया गया, आप तैयार कर लीजिएगा। अगला भी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि बाजार मूल्य एवं सामान्य मूल्य में क्या अंतर है। बाजार मूल्य वह मूल्य है जो बाजार में मांग और पूर्ति की शक्तियों के अस्थायी संतुलन द्वारा निर्धारित होता है। बाजार मूल्य दिन में कई बार परिवर्तित हो सकता है भाई डिमांड के हिसाब से, तो भाई उसकी जो बाजार की वैल्यू है, जो बाजार की जो चीज़ बिक रहा है बाजार में, उसकी जो मूल्य हो परिवर्तन हो सकता है, ठीक है। तो एग्जाम्पल मैंने कई बार आपको दे ही रखा है, ठीक है। कोई चीज़ मान लीजिए कि आपके बाजार कोई लगी, मान लीजिए सब्जी की मार्केट है, ठीक है, तो सब्जी की मार्केट में ये होता है कि मान लीजिए कि दस बोरी आलू आया, ठीक है, और दस बोरी आलू आया वो एक ही इंसान के पास है, ठीक है, तो क्या होगा, वो जल्दी से जल्दी से बिक जाएगा। तो बिक जाएगा तो फिर वो इंसान मान लीजिए कि क्या करेगा, वो सोचेगा कि भैया डिमांड तो बहुत ज़्यादा है और हमारा सामान तुरंत बिक गया, और उसके पास घर पे एक दो बोरी और लगा तो तुरंत मंगाएगा घर से, उसके बाद उसका जो रेट है वो टाइट कर देगा, ठीक है, यानी कि वो परिवर्तन कर देगा, ठीक है। और मान लीजिए कि बाज़ार में फिर कोई अगर और भी ज़्यादा स्टॉक ले आया, कोई आलू की जो बोरी और भी बहुत ज़्यादा ले आया, ठीक है, तो उसकी जो रेट है वो तुरंत घट जाएगा, ओके। तो कुल मिला के इसका मतलब ये है कि कोई भी मार्केट है उसमें जिस हिसाब से कोई भी वस्तु है, ठीक है, वो चाहे आपका कोई भी सामान हो सकता है, जिस हिसाब से उसकी, ठीक है, क्वांटिटी रहेगी उस हिसाब से उसकी वैल्यू घटती और बढ़ती रहती है, ठीक है। अगर मान लीजिए कि कोई सामान कम है, ठीक है, ठीक है, और तो उसकी जो रेट है वो हाई हो जाएगा, ठीक है। अचानक से और भी ज़्यादा स्टॉक आ गया मार्केट में तो उसका जो रेट है वो थोड़ा सस्ता हो जाएगा। तो ये मतलब कि वस्तु के क्वांटिटी मतलब कि कम और ज़्यादा के हिसाब से, ठीक है, दिन में कई बार परिवर्तन होते रहते हैं, ठीक है। जैसे कि सोना चांदी भी कई बार मतलब प्रतिदिन परिवर्तन होता रहता है, ठीक है। और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो प्रतिदिन, ठीक है, दिन में कई बार परिवर्तित होती हैं, ठीक है। तो इस प्रकार इसके बारे में लिखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। और अगला प्रश्न है कि भैया बाजार मूल्य और सामान्य मूल्य में आप लोगों को कुछ अंतर और दोनों के बारे में यहाँ पर परिभाषाएँ दी गई। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी, इसको भी तैयार कर लेंगे। मांग के नियम की व्याख्या जो कि हमेशा आता है, ऐसी परीक्षा कोई गई ही नहीं जिसमें ये प्रश्न ना आया हो, हमेशा आता है, तो ध्यान रखेंगे, इसको भी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। हम ज़्यादा आप लोगों का टाइम नहीं लेंगे, लेकिन ये बता दे रहे हैं कि क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, उसका उत्तर भी यहाँ पर प्रस्तुत है, आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मांग की परिभाषा को ठीक है, मांग की परिभाषा से स्पष्ट है कि मांग एवं मूल्य में बड़ा ही घनिष्ठ संबंध है। कोई चीज़ डिमांड है, ठीक है, और डिमांड में मतलब कि कोई चीज़ सामान है उसकी जो मांग है वो ज़्यादा है, मार्केट में डिमांड ज़्यादा है, और जो मूल्य होता है वो प्राइस होता है, ठीक है। तो डिमांड और मूल्य में आपस में दोनों में बड़ा ही घनिष्ठ संबंध है, ठीक है, क्योंकि ये दूसरे पर डिपेंडेंट है, कहीं ना कहीं एक दूसरे के भाई भाई हैं, एक तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है। मांग व मूल्य के इस परस्पर संबंध को मांग के नियम लॉ ऑफ डिमांड, ठीक है, डिमांड द्वारा, ठीक है, व्यक्त किया जाता है। मांग का नियम यह बताता है कि ऊँची कीमतों पर मांग कम तथा कम कीमतों पर मांग अधिक अधिक होता है। मतलब कि कोई भी चीज़ है, ठीक है, ऊँची कीमतों पर मांग कम होता है, मतलब कि जब रेट मान लीजिए ज़्यादा होता है तो वो चीज़ मांग उसकी कम होती है। जब मान लीजिए कोई चीज़ महँगी होती है, जैसे कि सोना है, जब सोना महँगा रहेगा ना, ठीक है, तो लोग कम खरीदेंगे, लेकिन जब सोना सस्ता हो जाएगा तो उसकी मांग ज़्यादा बढ़ जाएगी, यानी कि लोग ज़्यादा खरीदेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार मूल्य एवं मांग में विपरीत संबंध है। अन्य शब्दों में यह नियम बताता है कि यदि अन्य बातें समान रहें तो अधिक मूल्य पर किसी ठीक है, किसी वस्तु विशेष की कम मात्रा खरीदी जाएगी और कम मूल्य पर उसकी अधिक मात्रा खरीदी जाएगी, ठीक है। सस्ता रहेगा तो लोग ज़्यादा खरीदेंगे, कम मतलब कि महँगा रहेगा तो लोग कम खरीदेंगे, ठीक है, ये बात हो गई, ओके। और वहीं पर अलग अलग हमारे विद्वान के अनुसार अलग अलग परिभाषा, अवसर लागत ये कभी कदार आता है, आप चाहते इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। और मांग या, ठीक है, मांग की आय लोच क्या है ये भी महत्वपूर्ण है, और मांग की मूल्य लोच, ये दोनों को दोनों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, पक्का फंसेंगे, हंड्रेड परसेंट श्योर है, तो दोनों को तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उत्तर आपके समस्त है। प्रतिनिधि फर्म ये कभी कदार आता है, माइक्रो, ठीक है, economics के बारे में मैंने आपको बता ही रखा है, ओके। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, सामाजिक कल्याण फंड से क्या आशय, ये भी कभी कदार फंस जाता है, तो आप इसको पढ़ लेंगे तो आप लोगों के लिए बेटर रहेगा, ठीक है। उत्तर भी आप लोगों के समस्त है, ठीक है, ध्यान से पढ़ लीजिएगा। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर रट के जाइएगा क्योंकि ये पक्का फंस ही जाएगा। क्वेश्चन ये है कि पूर्ति से आप क्या समझते हैं, व्यक्तिगत पूर्ति तालिका एवं बाजार तालिका में क्या अंतर है, इसके बारे में आपको टिप्पणी लिखनी है, स्पष्ट करना है अंतर। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, हमेशा फंसता है, कोई भी ऐसी परीक्षा नहीं गई जिसमें प्रश्न ना आया हो, ठीक है। तो इस प्रश्न का उत्तर जरूर आप तैयार करके जाएंगे। उत्तर आप लोगों के समझ लिखा भी है कि जिस प्रकार वस्तु की मांग का संबंध उपभोक्ता से, यानी कि जो इंसान होता है, ठीक है, उस, उसी प्रकार वस्तु की पूर्ति उत्पादक से संबंधित होती है। उपभोक्ता का उद्देश्य अपनी संतुष्टि को अधिकतम करना होता है, जबकि एक ठीक है, विवेकशील उत्पादक उपलब्ध सब उत्पत्ति के साधनों के अनुकूलतम संयोग द्वारा न्यूनतम लागत पर अधिकतम उत्पादन करता है। अधिकतम लाभ तथा उत्पादन प्रदान करने वाले उत्पत्ति के साधनों में संयोग, ठीक है, को न्यूनतम लागत संयोग कहा जाता है। किसी वस्तु की पूर्ति उत्पादक द्वारा की जाती है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। किसी विशेष समय पर पूर्ति वस्तु की वह मात्रा है जो किसी कीमत विशेष पर विक्रय के, ठीक, विक्रय के लिए प्रस्तुत की जाती है। दूसरे शब्दों में किसी समय विशेष में एक निश्चित कीमत पर वस्तु की जिस मात्रा को उत्पादक बाजार में बेचने को तैयार रहता है वह पूर्ति यानी कि सप्लाई कहलाती है, ठीक है। मान लीजिए कोई इंसान है, वो मार्केट में आया है, ठीक है, और वो उस चीज़ को, ठीक है, बेच रहा है, ठीक है, तो उस चीज़ को हम क्या कहेंगे, सप्लाई कह कर रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे, बेसिक सा उत्तर है, कोई हार्ड लेवल का नहीं, वो आप लोग समझते ही हैं और काफ़ी स्मार्ट आप लोग हैं ही और समझ गए होंगे, कोई ज़रा डिटेल में आपको एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं है, इसका उत्तर आप तैयार कर लेंगे। इसी तरह पीडीएफ में और भी बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, ये पीडीएफ आपको टेली व्हाट्सएप पे दोनों पे मिल जाएगी, तो वहाँ पे डाउनलोड करके आप लोग एग्जाम की तैयारी कर लीजिएगा। आपकी परीक्षा अगर लगी हो तो उसमें यही सारे प्रश्न आएंगे, ध्यान से आप लोग तैयार कर लीजिएगा। जय हिंद।